और इस ब्रह्मणवादी हिंदुत्वा की हजमनी को यहीं से चुनोती मिलेगी जिस दिन इस देश का आधी आबादी का OBC समाज फिर से एक जुठ हो जाएगा और इस बात के लिए तयार हो जाएगा कि हम अपने हको को के लड़ाई लड़ेंगे और जीतेंगे इसके लिए हम लोग आज फिर से एक जुठ होने का एक संकल्प लें एक चलते इंद्रासानी जज्जमेंट में नव जजजेस की बेंच ने 1992 में वो फैसला सुनाया एतिहासिक फैसला सुनाया जिसके तहट यह सुनिशित हुआ कि मंडल कमिशन के रिपोर्ट लागू करने का आधार जायज है यानि देश की 52 फीजदी आबादी को जाती के आधार पर पिछड़ा माना जाएगा और इनको जाती के आधार पर आरक छड़ दिया जाएगा मंडल कमीशन का नाम आपने सुना होगा BP मंडल यानि बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जिनके नाम पर हम मंडल कमीशन को यानि अन्य पिछड़े वर्प के लिए बने दूसरे राष्ट्री आयोग को हम मंडल कमीशन के नाम से जानते हैं और जो मंडल कमीशन लागू हुआ और जिसके चलते हैं देश की आधी आबादी को सारजनिक सिक्षड संस्थानों और सारजनिक नौकरियों में आरक्षड मिला जिसके तहत वह आधी आबादी अपनी नुमाइंदगी सुनिश्यत करती है सवाल इस बात का है कि आज आजादी के लगभग साथ दशक बीतने के बाद यानि 70 साल बाद इस देश की आधी आबादी मैं जब आधी आबादी कह रहा हूँ तो इस बात की गंविरता को समझे कि मंडल कमिशन ने आधार बनाया था 1931 की जाती जंगर्ना का और बाकी सर्वे का जिसके आधार पर उसने कहा कि इस देश में 52 फीज़ी आबादी 3743 उन जातियों की है जिने समाजिक और सैक्षड़िक तोर पर पिछड़ी जातीया कहा जाता है उन आबादियों की जो स्थती है वो इतनी समाजिक और सैक्षड़िक तोर पिछड़ी हुई है जो इस देश के चलाने में इस देश के सत्ता संसाधनों में कहीं भी नहीं है इस पूरी बहस को क्रिश्टोफ जफ्रले एक बहुत शांदार शब्द देते हैं The Silent Revolution और वो कहते हैं कि मंडल कमीशन को हमें एक साइलेंट पॉलेटिकल रिवोलूशन की तरह देखना चाहिए एक ऐसा रिवोलूशन एक ऐसी क्रांती जिसने राजनितिक तोर पर वह बुनियाद रची जो सामाजिक और सेक्षडिक तोर पर अन्य पिछड़े वर यानि इस देश की आधी आवादी के लिए क्रांती का सबब बन कर सामने आती है एक दो बातें बहुत संख्षेट में चुकी बीपी मंडल जी की जैंती है और ऐसे नायक जिनने हमें याद करना चाहिए आज जब इस देश में जो प्रतिनायक है जिनने मैं अपनी साहितिक भाषा में कहूं तो खल नायक है उन्हें राश्ट नायक बना कर पेश किया जा रहा है हम ऐसे दोर में है यह कोई नया काम नहीं है इसके पहले यह काम जंगे आ जा दी के वक्त भी किया गया जब उतिहास लेखन में हमें यह बताया गया कि बाल गंगा धर्तिलक बाल गंगा धर्तिलक बाल लालाच पतराय डॉक्टर राजेंदर प्रसाथ और मदन मोहन मालवी जैसे वे विचारक जो घोर दक्षडपंती विचार रखते थे जो घोर महिला विरोधी विचार रखते थे जो घोर दलित पिछड़ा आदिवासी विरोधी विचार रखते थे चुकि वो जंगे आजादी के लिए लड़ रहे थे कॉंग्रेस के साथ थे तो वो राष्टर नायक कहे गए वो एक बुन्याद थी जहां हमने यह साहस नहीं पैदा किया कि भगत सिंग के शब्दों में लाला लाजपत राय को खरी खोटी सुनाई जाए कि आप एक दक्षरपंथी विचार के मानने वाले हैं नहीं साहस हो पाया डक्टर राजेंदर प्रसाद इस देश के पहले राष्टुपती होते हुए भी सोमनात मंदिर का उध़ाटन करने जाते हैं बनारस में विशनात मंदिर के दर्शन के बाद ब्रामणों का पैर धुलते हैं भारत का पहला नागरिक यह काम इस देश में खुले आम करता है नहरु एक पत्र लिख करके खामोश हो जाते हैं कि आपने यह गलत किया लेकिन नायकत तो स्थापित हो जाता है और आज भी हम उनकी जेंतियां धुमधाम से मार रहें और आमने उनके अंतर विरोधों को शांत कर दिया आज सत्तर साल बाद उसी जंगे आजादी के वक्त एक ऐसा संगठन जो पंचान विसाल का हो चुका है जिसने घोर दक्षर पंथी विचार धाराग पर चलते हुए इस देश को हिंदू राष्ट बनाने का खाब देखा इस देश के महात्मा गांधी कहे जाने वाले मुहंदास करमचंद गांधी की हत्या की बैन हुआ और आज पूरे देश पर राज कर रहा है हम उस दोर में है और केवल राज नहीं कर रहा यानि केवल वह दक्षडपंथी संगठन यानि RSS केवल राजनितिक सफलता के चलते इस देश की सत्ता की कुरसी पर नहीं बैठा है वह इस तरह से राज कर रहा है जिस तरह आज तक आजाद भारत में किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसा राज नहीं किया था सारे देश के संसाधनों को बेच देना सारवजनिक संस्थानों को प्राइविटाईज कर देना और देश की आम जनता की पूजी को कुछ कार्पोरेट के हतों में सौप देना और दूसरी तरह जस वक्त कोविड नाइंटीन चल रहा है उस वक्त उस पार्टी का राश्ट्री अध्यक्ष बेतहाशा गर्व के साथ, हेंकार के साथ यह ट्वीट करते हुए गोशना करता है कि इस देश के 500 जिलों में हमने भारती जनता पार्टी की कार्याले और आफिसें खोल दी हैं और आगामी दो साल में हम बाकी 400 जगों पर भी खोलेंगे और इस देश में जितने जिले नहीं हैं उससे ज़्यादा उनके कार्याले होंगे उनके political party कार्याले होंगे यह एक पक्ष है हमारे वक्त का दूसरा पक्ष भी है वह दूसरा पक्ष यह है कि जनता के बुनियादी सवालों से पूरे देश की बहस को हटा देना अब वो कर क्या रहा है जिन लोगों के हाथों में इस देश की सारोजनिक पूजी को बेच रहा है सारोजनिक संपत्यों को बेच रहा है उन कार्पोरेट घरानों के जरिए बड़े-बड़े मीडिया हाउसे संचालित हो रहे है बड़े-बड़े अख़बार निकल रहे है नियूस चैनल चल रहे है और उनके प्रभाव के चलते सारे लोकतांत्रिक संस्थान अपनी जनतांत्रिक जिम्मेदारी भूल करके सत्ता के पक्ष में खड़े नजर आ रहे है जिससे हो क्या रहा है कि जन सरोकारी मुद्दे बहस से गायब ये आज का वक्त है और वही लोग एक तरफ से सरकार उनको फाइदा दे रहे है वो कार्पोरेट घराने मेडिया के जरीए अखबारों के जरीए सोचल मेडिया के जरीए आपको जूट पैला रहे है अपके इतिहास तोड़ मरोड के पेश कर रहे है और खुद अपनी सरकार अपनी पार्टी के आफिसेज बनवा रहे है जहां सरकार नहीं बन पा रहे है वाँ विधाय के खरीद रहे है सरकारे गिरवा रहे है सब कुछ कर रहे है और तीसरा काम वो सबसे महतपूर जो कर रहे है जो शायद आपको पहली नजर में न दिखे वो अपनी सांस्कृतिक विचारधारा का प्रसार कर रहे हैं वो अपनी विचारधारा पर खड़े हैं उन्हें अपने विचारों से समझोता नहीं किया बेशक देश बेच दिया हो बेशक सारे सारवजनिक निकाय बेच दिये हो लेकिन विचारधारा से समझोता नहीं किया अगर उन्हें 370 हटाना था तो हटाया उन्हें हिंदु मुस्लिम करना था तो वो किया उन्हें दंगे करवाने थे तो बेशान शौकत से दंगे करवाए गाव गाव में हिंदु मुस्लिम का जहर घोल दिया ये सारे काम उन्होंने करवाए और इस देश को हिंदू राष्ट बनाने के दिशा में लगातार वो आगे जा रहे है और कमंडल की यात्रा जो लगभक तीन दशक पहले उसी दोर में शुरू हुई थे जिस दोर में मंडल कमिशन का अंदोलन चल रहा था उसके खिलाफ खड़ा हुआ कमंडल का अंदोलन आज अपने उन्वान पर है और पाँच अगस्त को ये घोशना कर दी जाती है कि इस आजाद भारत में 15 अगस्त के जैसा एक राष्ट्री अपर वो मनाया जाएगा पाँच अगस्त नया भारत बनेगा लाइफ टेली कास्ट होता है एस देश का प्रधान मंत्री अपने पद की गर्मा के साथ खिलवार करता हुआ एक धार्मिक आयूजन में शरीक होता है जिसे उन्हीं की पार्टी की शुस्मा सुराज ने पहले ही कह दिया था बोपाल में कि राम मंदर आंदोलन एक राजनितिक आंदोलन है जिसका सीधा सा फाइदा भारती जन्ता पार्टी को होगा और हुआ उन्होंने अपनी विचार भारा से समझोता नहीं किया तो आज जब मैं आपसे मुखादिब हूँ तो मेरी कोशिश है कि मैं आपको उन पहलों की तरब कुछ संकेतों के जरिये ले चलू जहां से हम यह बात समझने की कोशिश करें कि आज हम कहां खड़े हैं और आने वाला वक्त वैचारिक आधार पर किस तरह की चुरोतियां पेश करने के लिए विकल्प रखता है तो जहां से मैंने बात अभी की कि जो रथयात्रा अंदोलन था जो मंडल कमिशन का अंदोलन था यह अंदोलन इसके खिलाफ खड़ा हुआ अंदोलन था कमंडल का अंदोलन यू तो इस पूरे अंदोलन को 1999 में आजाद होते ही मूर्थियों का प्रकट हो जाना हिंदो मुस्लिम इवाद वहां से शुरू हो गया और उसके बाद 1984 में आकर के जब विश्व हिंदो परिशद यह घोशना करता है कि वो राम मंदिर बनवाएगा तो वो आरेसस का संगठन नहीं आनुशान जे की संगठन होता है और उसके बाद जब 89 में सेकुलर कही जाने वाली नहरू के विचारों होए नहरू ने 49 की मूर्थियों के लिए क्या किया वो इतिहास आप जानते हैं मैं उसमें बहुत विस्तार में नहीं जाना चाहता है खुलवाने के समय सरकार किसकी थी यह सब चल रहा था लेकिन वह वही दौर था जब दक्षण भारत में एक बड़ा आंदोलन पेरियार की धरती ईवी रामा स्वामी पेरियार की धरती जिसने सच्ची रामार लिखी जिसने उस जमाने में साहस किया यह बात कहने की कि आरे विदेशी थे और हम राम को नहीं मानते पेरियार किसी एक समाजवादी वहचारकी के संगठन में नहीं थे कि जिस दिन वो कह दें कि मैं राम को नहीं मानता उसी दिन उनका पदर उनसे छील लिया जाए और कहा जाए कि अब आपकी जरुवत हमें नहीं है वैसी समाजवादी वहचारकी वाली पार्टी के पेरियार नहीं थे पेरियार एक सांस्कृति कांदोलन के दार्शनिक थे और उन्होंने पूरे तेवर के साथ कहा कि राम आरे थे विदेशी थे आतताई थे हम राम को नहीं मानते और मैं पूरे रिफ्रेंस के साथ वह बात कहना चाहूंगा दहर्ब और विशुद्रिष्टी और बिलकुल आप चाहें तो पेरियार को पढ़ है मैं उस रिफ्रेंस से बात कर रहा हूँ उस पेरियार ने कहा कि हम ब्लैक शर्ट मुव्मेंट के साथ ये कहेंगे कि रामायर जूठी है हम सची रामायर लिख रहे है उस पेरियार की धर्ती में ये साहस था जो एक जुठ होने की कोशिश कर रहे थे जो ओभी इसी थे इवी रामस्वमी नाइकर पेरियार गड़िया जाती है अनि पश्पालक जाती से आते थे और उसके पहले माली जाती से आने वाले जोतिबा फूले ने ललकार करके कहा था कि धर्मिक गंत हमारी गुलामी है गुलामी के आधार है और हम सब इनके मान से गुलाम बन चुके आज कुछ OBC लोग यह दर्शन चलाते हैं कि फूले जूटे थे फूले नहीं जानते थे पिरियार तो पागल आदमी था यह तर्क लिखते हैं OBC समाज के लोग और वही कालपनिक आधार उनका है जो एक दक्षन पंति समढ़ वरमण वादी मान सकता का है आगे जाता है और उसकी रिपोर्ट जब लागू उसकी अनुशन शायें जब आती हैं तो खुद काका कालेल कर कहते हैं कि हम इसको लागू न होने दें इसका पूरा रूप रेखा वो बना के गए होते हैं एक जनवरी 1989 को फिर BP मंडल के ध्यक्ष्टा में एक नया आयोग गठित होता है जिसका नाम है मंडल कमीशन एक बारीग बात और है जिसको आप लोग को ध्यान रखना चाहिए कि काका कालेल कर कमीशन ने आर्थिक आधार पर पिछड़ापन को मापा था लेकिन मंडल कमीशन के शिफारिशों में ये कहा गया कि सामाजिक और सेक्षडिक पन का आधार जाती है आर्थ नहीं है पहली बात जो बहुत गहराई से समझिएगा और इस बात के चलते इंदरा सानी जज्जमेंट में नव जजजेस की बेंच ने 1992 में वो फैसला सुनाया एतिहासिक फैसला सुनाया जिसके तहट यह सुनिशित हुआ कि मंडल कमिशन के रिपोर्ट लागू करने का आधार जायज है यानि देश की इन बामन फीजदी आबादी को जाती के आधार पर पिछ्ड़ा माना जाएगा और इनको जाती के आधार पर आरक छड़ दिया जाएगा और इसके लिए इन्होंने क्या किया प्रोफार्मा बनवाया था मैं वो बहुत छोटा सा एक हिस्सा पढ़ना चाता हूँ जहां से यह बात जूरती है कि इन्होंने कितनी मेहनत की थी और कितनी जगह पर इन्होंने कैसे कैसे वो सारे काम किये जिसके चलते यह कमीशन की जो रिकमेंडेशन थी उसको ब्यवस्थित किया एक जिले में तीन गाओं को सेंपल लेते थे इन्होंने हर जिले में जा करके किस तरह सेंपल जुटाए और उस सेंपल जुटाने के साथ सेमिनार कराए अकादमिक संस्थानों में गए राजनितिक पार्टियों से, सामाजिक संगठनों से सबसे इन्होंने बात की और उसके बाद यह पूरी प्रक्रिया में निशित किया कि जाती ही किस तरह से सामाजिक पिशड़ेपन का आधार है दूसरी बात की जब उन्निस सो अभी बीपी मंदल जिस मकसद से इनको चुना गया था वियार के मुख्यमंत्री रहे और उन्होंने एक बड़ा प्रसिद सा वाक्य विलकुल साफ तोर पर लिखा और इसको आम जनता के बीच स्थापित किया कि समानता केवल समान लोगों के बीच होती है और असमान लोगों को समान अस्तर पर रखने का मतलब है असमानता को बनाए रखना एक कार्टून आपने शायद देखा हो कि एक ऐसी दीवार है और उस दीवार पर दूसरी तरफ लोगों को देखना है तीन कद के लोग है एक व्यक्ति सबसे लंबा है जो सामान में तौर पर खड़े हो करके भी दीवार के उस पार देख पा रहा है दूसरा व्यक्ति मध्यमुचाई का है जो बड़ी मुश्किल से दीवार पर पहुँच पा रहा है तीसरा व्यक्ति कद में बहुत छोटा है और वह व्यक्ति उस दीवार के पीछे नहीं देख पा रहा है अब तीन तरह के बॉक्स दिये गए और उन तीनों बॉक्स में समानता का अधिकार क्या कहता है कि हम उन तीनों व्यक्तियों को एक एक बॉक्स पर खड़ा करें और वो तीनों दीवार के दूसरी तरफ देख पाएं equality before unequal असमान लोगों के सामने हमने समान नीतियां बना दी बीपी मंडल ने साफ तोर पर मंडल कमिशन के रिपोर्ट में कहा आसमान लोगों के साथ आसमानता दूर करने के लिए आसमान वितरण करना होगा और तब उस काल्टून का बॉक्स अगर आपको याद आ रहा हो तो जो बेक्ति सबसे छोटे कद का है उसको दो बॉक्स दे करके उसकी उचाई को दिवार की बराबर किया जाए ताकि वो दूसरी तरब देख पाए जो मद्यम उचाई का है उसे एक बॉक्स दिया जाए ताब वो दिवार के दूसरी तरब देख पाए और तीसरा वक्ति जिसको बॉक्स की जरुवत नहीं है उसे नाहग बॉक्स देने की जरुवत भी नहीं है और इस पूरे मानसिक वैचारिक टेवर में बीपी मंडल विंदर शुरी प्रसाद मंडल किस वैग्राउंड से आकर के पहुंचे थे 25 अगस्त को यानि आज ही के दिन 1918 में बनारस में इनका जन्म हुआ लेकिन मदेपूरा के मुरह स्टेट के जमिदार होते हुए इनके पिता रास बिहारी मंडल बिहार प्रांती कॉंग्रेस कमेटी के और AICC के बिहार के निरवाजी सदस्ते यानि एक परंपरा थी जो कॉंग्रेसी होने की थी तो सतीज परसाद को एक दिन के लिए C.M. बनवाया जाता है फिर उनको स्तीफा दिलवाया जाता है और इस तर बिहार के पहले गैर कॉंग्रेसी गैर समवर्ड मुख्यमंत्री बिपी मंडल बनते हैं और इसी दिनों घटना होती है बड़े अबारीकी से इस घटना को सुनिएगा जिस समय बिपी मंडल बिहार के मुख्यमंत्री है बरोनी रिफाइनरी में तेल का रिसाव हो गया और गंगा में तेल फैल गया जिसमें आग लग गई बिहार विदान सवा में पंडित विनोदा नंद जहा ने कहा शुद्र मुख्यमंत्री बना है तो गंगा में तो आग लगेगी ये वो दौर था ये वो राजनीती थी और आज कुछ पिछड़ी जाते के लोग जब ये कहते हैं कि हम अहिर छत्री हैं हम अहिर छत्री हैं तो मुख्यमंत्री का आवास के उन्दुलवाया गया था आपके इन काउंटर क्यों हो रहे हैं आप को जाती के नाम पर भेदबाग क्यों किया गया आपके प्रोफेसर क्यों नहीं आपके जज्ज क्यों नहीं आपके वकील क्यों नहीं है सोचने की जबत है लोदी राजपूत है तो हम कुछवाह राजपूत है तो हम ये राजपूत है सीधे-सीधे ये कहा गया कि तुम तो आप नहीं मानते, आप कहते हैं कि नहीं, हम वर्न वय्वस्ता और दार्मिक शास्त्रों को नहीं मानते, तो हम फूले की या बाद क्यों मानने कि हम शूदर है, तो किसान हैं, तो फिर आप, आपको जब तेरास्क्त करना होगा तो वह अपरकास्ट्त-ब्राह्मण वादी म फिर से सांसत चुने जाते हैं और 77 में जब जनता पार्टी के बिहार संसदी बोर्ड के अध्यक्ष के नाते लालू प्रसाथ को करपूरी ठाकूरो सतिंद नाराइण सिंग के विरोत के बावजूद छपरा से लोग सभा टिकट मंडल जी नहीं दिलवाया था यह कुछ एतिय कि मैं तुम्हें उससे बड़ा एक काम देना चाहता हूं जो इस देश की पूरी राजनीत को पूरी समाज को बदल कर रख देगा यह जिम्मेदारी तुम्हारे कंधों पर देना चाहता हूं और मैं तुम्हें अन्य पिछड़ा वर्ग का दूसरा राष्ट्री आयोग बना रहेगा, OBC की पहचान रहेगी, OBC के हक्खुक के सवाल रहेंगे, मंडल कमिशन का नाम हमेशा यादर किया जाएगा और बिन्नेश्वरी प्रसाद मंडल को बार बार इस बात के लिए याद किया जाएगा कि एक ऐसा राष्ट निर्मार का दस्तावेज उन्होंने तैयार किया, जैसे नव जिजस के बेंच में खारिज नहीं किया जा सका जैसे तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के तमाम विरोध के बावजूत रोका नहीं जा सका और आज भी वो सीना तान करके चुनोती दे रहा है, बेशक उसके लाभारती कुछ एहसान फरामोशी के शिकार हो गये है बेशक अपने हक हुकुक के लिए सचक नहीं है और मंडल कमिशन आज राष्ट निर्मार की प्रक्रिया में अधूरा है लेकिन वा बीजारोपड हो चुका है, जो आज नहीं कल अन्य पिछड़े वर्थ के बीश से एक ऐसी जमात ऐसे तबके को जरूर पैदा करेगा जो अपने हक हुकुक के लिए सवाल करेगा और किसी तरह के बीवेद, पुराण, गीता, बाइबिल, कुरान और राम चरित मानस को अपने घरों से निकालेगा और मंडल कमिशन के रिपोर्ट को सामने रखेगा और कहेगा कि हमारा हक हमें चाहिए हमाई सिक्षा का हक चाहिए, हमें रोजगार का हक चाहिए हमें जमीन का समान वितरन चाहिए हमें प्रमोशन में रिजर्वेशन चाहिए हमें नीजिक शत्र में रिजर्वेशन चाहिए ये वो दस्तावेज है और इसलिए मैंने इस श्रीज़ शक में लिखा कि राश्ट निर्मार की वह प्रक्रिया जो भी अधूरी है वीजार उपड हो चुका है खेट की जुटाई हमारे पुर्कों ने की है बहुत लानते मनालते जेली है उन्होंने तियाक किया है कुर्बानिया दिया है उसके बाद हम आज यहां पहुँचे हैं लेकिन आज हम जहां पहुँचे हैं इस पर जो संकट है जहां से मैंने अपनी शुरुवात के बाद के थे कि उस दौर में जब असी में इसकी रिपोर्ट के अनुशनशाएं टेबल की जाती है और उसके बाद किस तरह से यह पूरा मामला आगे बढ़ता है यानि जहल सिंग के सामने यह होता है 182 में इसको संसद में रखा जाता है लेकिन इसको ठंडे बस्ते में डाल दियाता है तो वही पेरियार की जमीन उत्तर भारतियता के दबाव में हम सारे सामाजी की ठेकेदारे उत्तर भारत के लोग ले लेते हैं लेकिन सच्चा ही यह है कि उस समय पेरियार के विरासत के लोगों ने, करुणा निधी ने, DMK ने लगातार दस साल तक आंदोलन किया कि मंडल कमिशन की रिपोर्ट लागू करूं। इसलिए हमें दक्षर भारत के उन आवाजों को आज भी जहां DMK जिस तेवर और तेश के साथ है, जिस वैचारी के सपश्टा के साथ है, वो पेरियार की जमीन है। उत्तर भारत के भी नेताओं ने इसके लिए संघरश किया। समाजवादी प्रिष्ट भूमी के, जनता पार्टी के, जनता दल परिवार के, तमाम नेताओं ने और मनेवरकांशी राम जिनको जरूर याद करना चाहिए, मंडल कमिशन लागू करो, वरना कुर्से खाली करो और रेलिया की। अब यस इतिहास में जाने की बजाय मैं कुछ आज की बात कह करके फिर इस बात को अंतिम पड़ाओं तक ले चलने की कोशिश करता हूँ। का प्रधान मंत्री जिसके घोशना पत्र में यह लिखा हुआ था कि अगर हमारी सरकार बनती है तो मंडल कमिशन की रिपोर्ट लागू करेंगे। वह दोर जब मंदिर अंदोलन के लिए तमाम तरह से आतताई शक्तियां सडकों पर उपद्रो करने पर आमादा थी। वह दोर जब 7 अगस्त 1990 को प्रस नोट जारी किया जाता है, 9 अगस्त को इंप्लिमेंट करने के लिए आता है, 13 अगस्त को उसकी सरकारी अधिशूचना जारी होती है और 15 अगस्त 1990 को लाल के लिए की प्राचीर से वीपी सिंग मंडल कमिशन के दो अनुशन शाओं को लागू करने की गोश्णा को राष्ट किस्त नाम संबोधन में हैड्रस करते हैं और उस समय वीपी सिंग का ये प्रसिद दवाग के अन पिछडे वर्ग के तमाम लोगों को संबोधित करते हूं मैं कह रहा हूँ उन्होंने कहा कि मैंने राजनेती का व्याकरण बदल दिया है मैंने एक ऐसे बच्चे को मा के गर्ब से बाहर कर दिया है जिसे अब वापस अपनी मा के गर्ब में नहीं ले जाया जा सकता है वह बच्चा बड़ा होगा वह बच्चा अपना हक हुक मांगेगा आज दिक्कत ये है कि उस बच्चे की शैश्वा वस्था में ही लालन पालन में बहुत चूक हुई है ग्रामर बदला है और उसी बदलेवे ग्रामर का परड़ाम ये था कि जो मंदिर आंदोलन किसी किसी छोटे छोटे संगठन का चल रहा था पूरे देश की मनुवादी ब्रामणवादी ताकते एक हो जाती है बाबरी मस्जिद प्रहमला करने के लिए इस देश में 15 फीजदी ब्रामणों के सत्ता में ग्यान में हिस्सेदारी के वर्चस सुकोष उनिशित करने के लिए मंदल कमीशन का सीधे विरोध करने की हिम्मत नहीं थी ये उन लोगों की बात मैं कर रहा हूँ और या तिहास इक्तत है जो लोग सीधे मंदल कमीशन का विरोध नहीं कर सकते थे उन लोगों ने रथ यात्रा शुरू कर दी कमंदल की यात्रा ये तिहास है ये फैक्ट है और ये फैक्ट मैं पूरे दावे के साथ कह रहा हूँ कि ठीक बात है कि 1984 में विश्व हुंदू परिशद ने राम मंदिर अंदोलन की शुरूआत कर दी थी उन्होंने तमाम तरह के संगठन बना लिये थे भूमी पूजन के लिए कभी सांसदों को लिख रहे थे धाई सो सांसद बियॉंड द पार्टी लाइन संसद में बैठ करके ये मेमरंडम देते थे कि राम मंदिर बनना चाहिए कहां गया वो सॉफ्ट हिंदित्वा हार्ड हिंदित्वा भूलिए गमतित्यास को और आज आप जब सबसे कुरूरतम दोर में है तब यह बात मैं और तेवर के साथ कहना चाहूँगा तो उसमें beyond the party line बहुत सारे लोग खड़े थे कमंडल के समर्थन में वैसे ही वे सारे लोग जो अपर काश्ट, अपर क्लास RSS वाले हिंदुत्वा के खेमे के थे वे ही सारे लोग कमंडल के पक्ष में खड़े लोग मंडल के विरोध में खड़े थे यह अतिहासिक्तत है तो जो मधिम आंदोलन चल रहा था मंदिर का जैसे ही मंदल कमिशन के अंशनशाएं लागू होती है 25 सितंबर 1990 को रथ यात्रा शुरू कर दी जाती अगस्त के अंतिम सब्ता में उसी 1990 में दिली नापाद बैठक होती है सारे हिंदुवादी संगटरों की भारती जंता पार्टी और RSS के साथ और रथ यात्रा शुरू कर दी आती सोमनाथ से अध्या तक राम लला हम आएंगे मंदिर भाहीं बनाएंगे इस पॉलिटिक्स को समझिए साथियों OBC के लोगों ये आप के लिए आप बेशक मुझे गालिया देते हैं देते रहिए लेकिन मेरा फर्ज है कि जो इतिहास मैं जानता हूँ मैंने अपने पूर्खों का इतिहास पढ़ा मैंने फूले मबिटकर पेरियार को पढ़ा मैंने मंदल कमिशन की जब अनुशन साओं को पढ़ा तो लाठियां खाई है हमारे नेताओं ने सडकों पर लड़ाईयां लड़ी है और आपके भटकाने के लिए उन्होंने कमंडल का केवल अंदोलन इसलिए तेज कर दिया क्योंकि वो मंडल का विरोज सीधे नहीं कर सकते थे और पूरे देश को संप्रदाइक्ता के आग में जोग दिया केंदर में कॉंग्रेस की सरकार राजी में बीजेपी की सरकार और बाबरी मस्जिद पर आक्रमर करके उसके ध्वस्त कर दिया ठीक बात है हम सुप्रिम कोर्ट के आज के फैसले का सम्मान करते लेकिन हमें हक है इस बात का अपने आपत्ती जिताने का कि यह फैसला उचित नहीं है वही सम्मिदान हमें इस बात की भी छूट देता है क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो सुप्रिम कोर्ट के फैसलों को संसद में बैठ करके कैसे बदल दिया जाता यानि वो चुनोती दिया सकती है तो आम आवाम सबसे बड़ी है आम आवाम सबसे उपर है तो इस लिहाज से ठीक है अब आपका 5 अगस्त को यह घोशत कर दिया जाएगा कि 15 अगस्त जैसा आजादी तब थी वह आजादी 5 अगस्त को कहा गया मंडल कमीशन का पूरा आंदोलन और पूरा OBC समाज इस बात के लिए आज लहा लोट है कि उसको नई आजादी मिल गई है क्या यही इतिहास हम पढ़ेंगे आए कुछ तत्थ्व पर बात करते हैं यह हो गई भावुक बाते हैं इस पूरे मसले को आप बिना इसके नहीं समझ पाएंगे मैं दिल्ली विशुद्याले में पढ़ाता हूँ दस साल हो गए लगातार RTI लगाई और मेरे तमाम साथी वरिष्ट साथी तमाम और सामाजी कारे करता वे सारे लोग भी इस काम को लगातार करते रहें और मैं OBC समाज से इस मुखातिब होना चाहता हूँ और फिर से मैं वो आकड़ा आपके सामने रखता हूँ जो पहले भी मैंने रखा है 52 फीजदी आबादी है मंडल कमिशन के रिपोर्ट के अधार पर आपकी आप ये नारा बेशक लगा करके गुंबत पर चड़कर तोड़ने गए थे कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे बच्चा बच्चा राम का क्या नारा लगा था वो जो बच्चा बच्चा राम का था तो राम लला के जो राजनीतिक जंडा बरदार थे उन्हों में आपको क्या सोपा है OBC के लोगों मेरा सवाल आप से है मंदिर बंदिर मैं अभी नहीं उस पे कुछ निपड़ी कर रहा मैं आपके हकुक का सवाल पूछ रहा हूँ मेरा पहला सवाल OBC समाज से ये है आपने कितने माता पिता बड़े बुड़े बुजुर्ग उन लोगों से मेरा सवाल है आप में से कितने लोगों ने मंदल कमिशन के रिपोर्ट पढ़ी आपने अपने कितने बच्चों को यह बात समझाया कि मंडल कमिशन की रिपोर्ट न होती तो आपको नौकरी न मिले होती आप हिंदू थे आप बड़ी जातियों के लोग थे जो छत्रियों को होने का दावा करते हैं और शुद्ध होने पर लिंचिंग करने वाली जाती है आप सिख्षा में क्यों नहीं थे जब तक मंडल कमिशन नहीं था आप आईयस PCS क्यों नहीं थे जज आज तक आप क्यों नहीं है जहां आरक्षण नहीं है मीडिया में बियो चीफ चीफ एडिटर आज तक आप क्यों नहीं है जहां आरक्षण नहीं है जहां मंदल कमिशन की रिपोर्ट लागू नहीं है? नीजिक छेतर की कमपनियों में टॉप हंडेड टॉप बिजनेसमेन में क्यों आप नहीं है? जहां मंदल कमिशन की रिपोर्ट लागू नहीं है? या वो उस दारे से बाहर है? यह मेरा सवाल आप से आप हिंदू है भाई फिर आप वहाँ क्यों नहीं है आप जज क्यों नहीं है आप प्रोफेसर जहाँ पर रिजेरोशन लागू है उसका आखड़ा बता रहा है आपके कैबिलेट सिकरटरी कितने है आपके जो वैस चांसलर है वो कितने है प्रिंसिपल कितने है आपके OBC समाज के लोगों 52 फीज दिया बादी है कितने फीज दी है आप लोग आपके बच्चे कितनी तादात में IIT IIM में पढ़ रहे हैं आपके बच्चे कितनी तादात में विदेश में जा रहे हैं आपके बच्चे कितनी तादात में अशोका गलगोटिया और M.E.T. इन्वेस्टीम पढ़ रहे हैं जान लाकों के फीज दे करके बड़ी बड़ी डिगरियां और विदेश में सीधे करोडों के पैकेज पर केंपस सेलेक्शन हो रहा है ये सवाल मेरा आप से क्यों आपने इस आपसे मुखातिब हूँ क्या आपने यह बात समझने की कोशिश की के 40 अंसाओं में से केवल दो अनुशन सायन लागू है केवल सारुजनिक सिक्षन संस्थानों में आरक्षन और सरकारी नौकरियों में आरक्षन बाकी का कहा गया जो 40 अंसाय थी प्राइवेट सिक्टर मे आरक्षन भूमि सुधार सिक्षा सुधार जो वित्ती निगमों के स्थातना की बात की गई थी हस्तिल्प कुटीर द्योगों को बढ़ावा देने की बात की गई थी हर जिले में सरकारी होस्टल बनाए जाने की बात की गई थी OBC के लिए हिंदू लोगों आपके लिए कित इन सब के पुष्टैनी पेशों के लिए कितना अंदान मिलता है आपको ये मेरा सवाल है आपसे भूमिसुदार हुआ क्या OBC समाज के बीच में ये 38 अनुशनसाएं लागू नहीं हुई है आपने बच्चों को पढ़ाया क्या खुद पढ़े क्या मंडल कमिशन की इन है ये सवाल कहा है मेरा सवाल सीधा सा यह है कि ये सारे सवाल कहा है कि मंडल कमिशन की रिपोर्ट में से 38 अनुशनसाएं लागू है जो आपको पता ही नहीं है लेंड रिफॉर्ड नहीं पता आपको एक दो चीजे है वो सारी चीजे आप क्यों नहीं जान पाए क्यों नही अच्छर से बहुत छोटी सी छोटी सा हिस्सा नोकरियों में जा पाता है शेश को ब्यावसाइक कोशल की जरुवत है जिसका फायदा वो उठा सकें क्या ब्यावसाइक कोशल निगम बनाए गए क्या OVC के लिए यह अनुशन साय है चैप्टर 13 चालीस अनुशन साय है आवास किसी बना रहे हैं उसमें से कितना फायदा मिल रहा है कितना मिला आपको यह सवाल मिला है आपसे सामाजिक राजनितिक संतुलन शीर्स किसानों के पक्ष्व बनता है और इससे अन छोटे किसानों मजदूरों के प्रभुत बनाए रखने में मदद होती है इसलिए उन्होंने कहा कि सरकारी रोजगार और सिक्षण संस्थानों में आरक्षण के साथ सभी संभव वित्तिय साहता तब तक सिर्फ दर्द घटाने वाली आउस्दी शाबित होगी जब तक कि पिछड़े पन की समस्या जड़ से नसमाप्त कर दी जाए इसलिए बड़े पैमाने पर छोटे भूमिधारत जोतदार क्रिशी श्रमिक गावों में काम चलाओं कारी गर अकुशल श्रमिक आदी अनुस जाती अनुसूची जन जाती और अन्पिछरे वर्के होते हैं इसलिए सामाजिक परंपराओं के अलावा साधन संपन उच्छ क्रिशकों की प्रभुता की वजह से मुख्य रूप से कर्ज देने जमीन का छोटा टुकड़ा पट्टे पर देने और घर के लिए जमीन मोहिया कराने और जोपड़ियां डालने के लिए जमीन देने से गरीब किसानों से अपचारिक बंधन बन जाते हैं और नौकरशाई का बड़ा तपका शीष किसानों से जुड़ा होता है और वर्ग वज़ाती है जुड़ाओं की वज़े से सरकारी कामकाज करने वालों के साथ अधिवल कमिशन कहे रहा है, लेंड रिफॉर्म, इकोनामीकल रिफॉर्म, एग्रिक फ्アल्म, एजूकेशन रिफॉर्म आप हिंदू बने हो बैटे कितना reform आपका हुआ आप Twitter पे बैट करके गालिया देते हो सामाजी के नयाय को गालिया देते हो आरक्षड को गालिया देते हो OBC के लोगों यह परकाष के लोग तो गाली ही देंगे भाई उनका तो पूरा हेजिमनी उसी से बना हुआ है ये मेरा सवाल उन माताओं पिताओं से है उन घर में बैठ करके रोज जहरीले न्यूज चैनल देख करके अपने बच्चों को दंगाई बनाने वाले लोगों से है कि आपने मंडल कमिशन के सिफारिशे क्यों नहीं पड़ी और उन बच्चों से है जो विश्वद्यालियों तक आप आए है विश्वद्यालियों की दहलीज तक चले गए आपने मंडल कमिशन की रिपोर्ट नहीं पड़ी और वन विश्वद्यालियों के लोगों से मैं फिर से वही आकड़े कहता हूँ, प्रोफेसर का आकड़ा, 40 के इंद्रे विश्वद्यालियों में एक जुला, एक जन्वरी 2020 तक का आकड़ा, OBC के 96% प्रोफेसर के पद खाली हैं, और कुल OBC 40 के इंद्रे विश्वद्यालियो ग्यारा हजार पांसो पचपन और वैकेंट उसमें से 688 और उन वैकेंट पोश्ट में से पता है 96% वैकेंट पोश्ट OBC किये प्रोफिसर पे केवल नौ प्रोफिसर गर्व से कहो हमिंदू है 5 अगस्त को 15 अगस्त की तरह आपको नया राश्ट्री पर्व मिला है राम मंदिर बन रहा है तो सारे कष्ट मिट गए मेरा कष्ट ये है कि ये 9 प्रोफिसर आजादी के 70 साल बाद 52 फीजदी OBC आबादी के क्यों है इसका जवाब मुझे चाहिए गर्व से कहो हम हिंदू है वाली विचारधारा और OBC लोगों से जो उसके पक्ष में खड़े असोसियेट प्रोफिसर चाहरान बेद असमलो 30, 94.30 पोश्ट एसोसियेट प्रोफिसर की 40 के इंद्री विश्व द्यालेओं में OBC की खाली है गर्व से कहो हमिंदू है 41.82 परसेंट असिस्टन प्रोफिसर की पोश्ट OBC की इस देश के 40 के इंद्री विश्व द्यालेओं में खाली है गर्व से कहो हम इंदू है 40 के इंद्री विश्व द्यालेओं कहां करा यह है तो 800 विश्व द्याले 40,000 डिगरी कॉलेज इतने विश्व द्यालेओं में OBC कितने होंगे कितने वाईस चांशलर है कितने प्रिंसिपल है कितने डीन है कितने आपके प्रोवीसी हैं कितने रिजिश्टरार है कितने विभागा देक्ष है OBC यह सवाल आपसे है गर्व से कोवम इंदू है मैं भी इंदू बनना चाहता हूँ लेकिन मैं जब अपने देश में यह देखता हूँ कि 5 अगस्त को 15 अगस्त की तरह एक नया आजादी का दिल मिल गया है मैं नई एजुकेशन पॉलिसी में यह देख रहा हूँ कि अब मुझे मानों से महा मानों विश्व मानों बनाया जाएगा तो मैं खोजता हूँ कि 22% OBC में से 9 प्रोफेसर 96%, 90%, 94% पोश्ट खाली मैं कैसे कहूँ कि गर्व से मैं हिंदू हूँ और जो गर्व से कह रहे हैं मेरा सवाल है और जुडी शरी ब्यूरोक्रिसी पिर बस पूरे डिटेल है चुकि वक्त जादा हो गया है तो मैं आपका जादा वक्त नहीं लूँगा और अपनी बाचीत खतम करूँगा जाते हैं ये सवाल पूचूँगा कितने जज हैं OBC के जो आज 70 साल बाद 52% OBC इस देश की आधी आबादी आपकी है गर्व से कहो हम इंदू है आधी आबादी आपकी है आपके कितने जज इस समय सुप्रीम कोर्ट में अब तक बनाए गए है 70 साल के आजाद भारत में कितने वकील सुप्रीम कोर्ट के आपके हैं कितने कुलपती आपके बनाए गए हैं 52% OBC इस की आधी आबादी OBC गर्व से कहो हम इंदू है कितने वाइस चैंसलर आपके हैं कितने ब्यूरो चीफ आपके हैं कितने ब्यूरो क्रेट्स आपके हैं कितने कैबिनेट सिक्रेटरी अब तक आपके बनाए गए कितने मिनिस्टर आपके बनाए गए SCST को आरक्षित पत दिये गए हैं OBC के कितने मंत्री बनाए गए हैं और कितने लोग हैं जिन्हों ने इसके लिए आवाज उठाई मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ आप केते हो आपको आरक्षन की जरूरत नहीं तो जहां आरक्षन लागू नहीं है मेरा सवाल फिर से आपसे गर्व से कोवा मिंदू है मीडिया में आरक्षन नहीं है कितने OBC मीडिया में ब्यूरो चीफ है चीफ एडिटर है कितने एडिटर इन चीफ है गर्व से कोवा मिंदू है नीजिक शेत्र जहां OBC आरक्षड या कोई भी आरक्षड लागू नहीं है संतान भी 97% जॉब इस समय प्राइवेट सेक्टर में है मंदल कमिशन तो कह रहा है कि अगर सरकारी रंदान एक रुपया भी किसे नहीं लिया है तो वो प्राइवेट नहीं होता गर्व से कोई आप हिंदू हो तो 97% जहां प्राइवेट सेक्टर है वा कितने परसेंट OBC है कितने लोगों को नोकरी मिली और आप 5 अगस्त को नया राष्ट्रे परव मनाने के लिए तयार है तो ये तयारी आपको मुबारत BP मंदल हो, रामनोहर लोहिया हो सव में संसो, पाने, माधी, गाठ, पिछड़ा, पावे, सव में, साथ वो हिम्मत, वो तेवर कहां चला गया क्या तब वो हिंदू नहीं थे रामनोहर लोहिया क्या तब के पिछड़े अंदोलन के लोग हिंदू नहीं बन रहे थे उनको तो मंदिर में नहीं जाना था ये मंदिर आंदोलन आपके मंदल कमिशन के आंदोलन के साथ कैसे आ गया गर्व से कौम हिंदू है जमात ये जवाब मुझे आपसे चाहिए एक तरफ आपका मंदल कमिशन लागू हो रहा है दूसरी तरफ रत्यात्रा निकल रही है ये सवाल आपसे क्यों नहीं आपको समझ आया बाबु जग्देव प्रशाद कुस्वाहाद जिस वक्त ये कहते हुए मारे गए शहीद हुए वह वक्त क्या हिंदू होने का नहीं था वो भी तो इसी इसी 30 साल 40 साल पहले की घटना है और आज आप हमें ही गालियां देते हो दिन राग बैट करके कि हम केवल पॉलिटिक्स चमका रहे है हम कौन सा चुनाव लड़े आज तक लेकिन जब मैं अगर पढ़ता हूँ तो मुझे इस बात की पीड़ा होती है कि बाबु जग्देव प्रशाद को स्वाहा के समय सोशल मीडिया नहीं था ट्वीटर नहीं था इतने लोग प्रोफिसर नहीं थे इतने लोग एजुकेट नहीं थे आज OBC के इतनी बड़ी जमात पढ़ लिख करके कह रहे है गर्व से को हम हिंदू है पांच अगस्त को नया वो बनाने चाह रही है तो मैं आपसे सवाल पूछता हूँ खूब गर्व करो कि आप हिंदू हो लेकिन बाबु जग्देव प्रशाद को स्वाहा के नारे के इसाब से एक सवाल ही हभी तो पूछ लो सो में नब्बे शोशित हैं शोशितो ने ललकारा है धन धर्ती और राजपार्ट में नब्बे भाग हमारा है तो वो नब्बे भाग कहां है आपका इसलिए आप से मेरा अनुरोध है कि आप से यह यह बात मैं एक अपील के तहत कह रहा हूँ और आखरी बात कह रहा हूँ जो लोग समझते हैं मैं अब तक सम्मुदित कर रहा था उन लोगों को जो गर्व से हिंदू खुद को कह रहे थे जो पाँच अगस्त को नया भारत का रश्टी पर्व मनाने जा रहे हैं प्रोफेसर नौ है और वो गर्व से हिंदू कह रहे हैं वीरोचीप, वीरोडिटर और इनके वीरोक्रिसी में कैबिनेट सिक्रेटरी, कैबिनेट अधिकारी आज आपका सारा रिजर्वेशन छीन लिया गया और आप उसी वक्त जिए रिजर्वेशन चीना जा रहा था क्रीमी लेयर का प्रावधान आठ लाग से बढ़ा कर बारह लाग किया जा रहा है और उसमें परसनल इंकम जोड़ी जा रही है कृशी की आय जोड़ी जा रही है इसके बाद आपकी सीटें वेकेंट रह जाएंगे और आपके OBC रिजर्वेशन का कोई मतलब नहीं रह गर्व से कहिए आप हिंदू हैं आपके संसदीय समीती ने गड़ेश सिंग की संसदीय समीती ने यह recommend की कि क्रीमी लेयर में यह छिड़छाण मत करिए उसको वापस करके BP सर्मा कमीशन बना करके क्रीमी लेयर बदला जा रहा है गर्व से कहिए आप हिंदू हैं प्रावेट सरी से लेकर के देश भर के अकादमिक संस्थानों में यू आर केटेगरी अरे ओबी सी की लोगों फिर से एक बात गंविरता से सुल्लो भाई बावन फीजदी आरक्षड था ये पेज नंबर में बता रहा हूँ यार थोड़ा तो समझो फिर गर्व कर लेना हिंदू बनने का चेप्टर 13 पेज नंबर ये वाली किताब है पेज नंबर 223 क्या लिखा है हिंदू और गैर हिंदू OBC की कुल आबादी की करीब बावन फीजदी बताई गई है पिछड़े वर्क्याबादी इसी के मुताबिक केंद्र सरकार के सभी पदों पर OBC के लिए बावन प्रतिशत आरक्षण होना चाहिए तो उसके बाद उन्हें ने कहा कि चुकि अपर लिमिट है सुप्रीम कोड की की 50% से ज़्यादा आरक्षण नहीं हो सकता था तो उसका आदा यानि 27% आरक्षण मिला तो UR में अगर OBC के लोग सेलेक्ट नहीं किये जाएंगे तो तुम 52% हो और तुमें मिल रहा 27% और आज की डेट में कोई वेकेंसी ऐसी नहीं आ रही है जिसमें UR में OBC को मेरिट में क्वालिफाई कराया जा रहा हो 52% आबादी को 27% जगह पर कैद कर दिया गया 15% सवडों के लिए 10% EWS आरक्षण दे दिया गया 50% UR का पहले से आरक्षण है गर्व से कहो हम हिंदू है ये आज का वाक्य है और इसलिए मैंने कहा कि ये वो पड़ाव है जा मंडल की राष्ट निर्मार की यात्रा धूरी है क्रीमी लेयर जिस दिन बढ़ जाएगा उस दिन क्या बनेगा आपके क्या बचेगा निजी चित में अरक्षण लागू होने का कोई अंदुलन नहीं आखरी बात कि अगर अब मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ जो उमेद रखते हैं कि हारे नहीं है हम लाख बुरी परि और आजाद भारत की वो पहली क्रांती थी जब भारत का सम्विधान इस देश में लागू हुआ मैं किसी पद पर नहीं हूँ कि मुझे अगर कहूंगा तो राम कालपनिक बात रहे तो मुझे आप उस पद से हटा देंगे और फिर सामाजिक न्याय पर बीपी मंडल को बधाई देने का ट्वीट भी करेंगे मुझे नहीं चुनाव लड़ना लेकि मैं यह बाद दंके की चोट पर कहूंगा कि मैं 5 अगस्त को कोई राष्ट्री पर नहीं मनाने वाला क्योंकि मेरा सवाल यह है कि 52 फीजदी OBC कहां खड़ा है आज जिसमें गर्व से कहा था कि वह हिंदू है राष्ट निर्मार की लेंड रिफॉर्म, एजुकेशन रिफॉर्म, इंप्लाइमेंट रिफॉर्म, वित्तिय निगमों की पूरी विवस्था प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन, प्रमोशन में रिजर्वेशन, कहां लागू हुआ राश्ट निर्मार की प्रक्रिया को तो रोक दिया गया पूरे देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं वे लोग जो मंडल कमिशन के रिपोर्ट को पूरी तरह से लागू नहीं होने दे रहे या लागू होने के लिए आंदोलन नहीं कर रहे ये मेरा साफ तोर पर कहना है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि राश्ट निर्मार की प्रक्रिया अदोरी है लेकिन जाते जाते बस इतना ही कहूँगा स्याह रात नाम लेती नहीं ढ़लने का यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का हमारे पुर्खे जिस वक्त लड़े उस वक्त सोशल मेडिया नहीं था उस वक्त पढ़ी लिखी जमात OBC के बीच से नहीं पैदा होई थी उस वक्त वो तमाम तरह से रूडियों में ग्रस्त थी सचेत नहीं थी तब भी वो ललकार कर बोल गए कि हमें हमारा हक चाहिए बामन फीजदी OBC को बामन फीजदी आरक्षड चाहिए आज आप इतने लोग हो चलो एक नई शुरुआत करते हैं मंडल कमिशन के रिपोर्ट में किसान, मजदूर, कामगार जो कृशक पेशे हैं जो लुहार, कुमार, बढ़ई, नाई, मोची, मला, निशाद, जुलाहा, पसमानदा जातियां कसाई, कुरैशी, अंसारी इतनी जातियां, 3743 जातियां तब थी पसमानदा मुशलमानों में OBC जातियां क्यों न चलो एक नई शुरुआत करते हैं किसानों को किसानों की भाषा में सुनाने की कोशश करते हैं मजदूरों के सवालों को सामाजिक न्याय का सवाल बनाते हैं आर्थिक न्याय के सवाल को सामाजिक न्याय का सवाल बनाते हैं लेंगिक न्याय के सवाल को सामाजिक न्याय का सवाल बनाते हैं कहां है मैलाओं की हिसेदारी बदनाम किया इस समण मीडिया ने जो बैट करके कहती थी कि मा सरसुती का पावन प्रांगर दूशित हो जाएगा अगर उच्च सिक्षा में अरक्षडा जाएगा लो हमारे पुर्कों ने ऐसा अरक्षड तयार किया कि तुमारी लाख बाधाओं वो दरने वाले नहीं है आओ अब हम एक जुट होते हैं कुछ गल्तियां हमसे हुई हैं कुछ हमारे राजनितिक दलों ने गल्तियां की हैं उनको किनारे करते हैं एक नई शुरुवात करते हैं किसान, कामगार, श्रमशील, चोदरी, छोटू, राम के शब्दों में कमेरा जाती हो एक हो जाओ बाबु जद्देव प्रशाद कुछ वहा और राम सुरुव वर्मा के शब्दों में श्रम जी भी जाती हो एक हो जाओ राम मनुहर लोहिया के शब्दों में पिछडों एक हो जाओ गांट मादो सव में साथ तुम्हारा हैं चलो एक नई शुरुवात करते हैं सिक्षा स्वास्त रोजगार पर हम लड़ाई लड़ें हम इन सवालों पर RTI के जरिये जो हमारे पास डेटा हैं उनके जरिये चलो एक नई व्याख्या शुरू करने और इस ब्रह्मणवादी हिंदुत्वा की हजमनी को यहीं से चुनोती मिलेगी जिस दिन इस देश का आधी आबादी का OBC समाज फिर से एक जुठ हो जाएगा और इस बात के लिए तयार हो जाएगा कि हम अपने हको को के लड़ाई लड़ेंगे और जीतेंगे इसके लिए हम लोग आज फिर से एक जुठ होने का एक संकल्प लें एक कोशिश करें और यह कोशिश करें कि हमारी एक जुठता किस तरह से हमारे लिए एक नया भविश ले कराएगी तो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल को धेर सारी उनके जैनती पर बधाई देते हुए मैं आप सभी से इजाज़त लोगा दो नारों के साथ कि संसोपाने बांदेगाट पिछरा पावे सो में साथ कहां है सो में साथ और सो में नब्वे शोशित हैं शोशितों ने ललका रहा है धन धरती और राजपार्ट में नब्वे भाग हमारा है नई शुरुआत करेंगे एक दिन वर दिन जरूर आएगा जब हम अपने हकोको की लड़ाई जीतेंगे अपने पुर्खों के साथ न्याय होगा अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल, NB News 24 x 7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी वीडियो को शेर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पोचा करें